Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Shine Tutorial. Myself Bindu Prashad. So guys, हम जो है PLANT KINGDOM को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने एल्गी स्टार्ट किया था। उसकी दो क्लासेस के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी। अब जो हमारे पास लास्ट बचती है that is RHODOPHYCEAE यानी रेड एल्गी। तो आज रेड एल्गी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे, तो प्लीज़ इस लेक्चर को ध्यान से सुनिएगा और मेरे चैनल को शेयर, लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, ठीक है। RHODOPHYCEAE में अगर हम देखें तो मेनली जो है ये हमें मेराइन हैबिटेट के अंदर ही मिलेगी, ठीक है। और मोस्टली कहाँ मिलेगी? वार्म प्लेसेस के अंदर। एनसीईआरटी की बात करें तो उसमें सेकंड लाइन में लिखा है majority of the red algae are marine, ठीक है, कि सबसे ज़्यादा जो रेड एल्गी है वो हमें कहाँ मिलती है? मेराइन हैबिटेट में, with greater concentration found in the warmer areas. और ज़्यादा संख्या में यानी मोर कंसंट्रेशन में, ग्रेटर कंसंट्रेशन में कहाँ मिलेगी हमें ये? वार्मर एरिया, मतलब गर्म इलाकों के अंदर ये हमें मिलती है, ठीक है। कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी हैं, ठीक है। Only few genera grow in fresh water, ठीक है। इसके कुछ जीनस ऐसे हैं, कुछ जेनरा ऐसा है जो कि फ्रेश वाटर के अंदर जो है वो ग्रो करता है, ठीक है। इसमें एग्जाम्पल है हमारे पास बट्रैकोस्पर्मम एंड कॉम्सोपोगोन, ठीक है। यूनिसेलुलर की अगर हम बात करें तो इसमें हमारे पास आता है पोर्फिरेडियम, ठीक है, जो कि ग्रो करता है टेरिस्टल हैबिटेट के अंदर, ठीक है। तो हमारे पास मेराइन में मोस्टली ये प्रेजेंट होती है, ठीक है, लेकिन इसकी कुछ स्पीशीज़ जो हैं वो हमारे पास जो है फ्रेश वाटर में भी पाई जाती हैं और कुछ जो है वो इसकी टेरिस्ट्रियल स्पीशीज़ भी हैं, ठीक। ओके, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। They are occur in both well lighted region close to the surface of water and also at the greater depth in the ocean where relatively little light penetrates, ठीक है। अब देखिए रेड एल्गी जो है वो दोनों जगहों पे, यानी कि वेल लाइटेड रीजन जो कि वाटर सरफेस से बिल्कुल क्लोज होते हैं, यानी कि पानी के ऊपर भी मिल जाती है, ठीक है। Also at the greater depth in the ocean where relatively light little light penetrate, ठीक है। पेनिट्रेट्स का मतलब है कि लाइट जो है ओशन से पेनिट्रेट करती हुई, ठीक है, यानी कि उस पानी को चीरते हुए जब वो नीचे जाती है, ठीक है, ग्रेटर डेप्थ के ऊपर, यानी कि जो समंदर की गहराई है, ठीक है, ओशंस की गहराई है, वहाँ तक जब जाती है तो वहाँ भी आपको रेड एल्गी देखने को मिल जाएगी। यानी कि ये वाटर सरफेस के ऊपर भी, ठीक है, जहाँ पे वेल लाइटेड रीजन होता है और जहाँ पे लाइट जो है वो बिल्कुल कम मात्रा में मिल रही है, वहाँ पे भी ये आसानी से ग्रो कर जाती है, ठीक है। अगर रेड एल्गी जो है, ठीक है, अटैच होती है रॉक स्टोन्स के साथ तो इसे कहा जाता है लिथोफाइट्स, ठीक है। They grow attach to the rock stone lithophytes, ठीक है।
कुछ एल्गी जो है वो बिल्कुल डीप वाटर के अंदर होती है, ठीक है। Some deep water red algae वो कैसी होती है, कलकेरियस होती है, ठीक है, यानी कि have incrustations of calcium carbonates, ठीक है। और ये क्या करती है, build up hard stony thalli, इसकी जो थैलस होगा, ठीक है, वो कैसा हो जाएगा, स्टोनी होगा और रिस्पॉन्सिबल होगा for the production of limestone और कोरल रीफ ये बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरह की एल्गी जो कि कलकेरियस होती है उसका एग्जाम्पल है हमारे पास क्लोरोलिना, ठीक है, एंड लिथोथेमनियन। तो रेड एल्गी जो है वेल लाइटेड रीजन में भी है, डेप्थ में भी है ओशंस के, ठीक है, रॉक्स के ऊपर भी मिल जाती है। और जो डीप वाटर के अंदर कुछ रेड एल्गी है वो कलकेरियस होती है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट उसमें पाया जाता है, कोरल रीफ्स बनाती है वो, ठीक है। रेड एल्गी के अंदर अगर थैलाई की बात या इसके थैलस की बात करें तो रेड एल्गी के अंदर जो थैलाई है, ठीक है, of most of the red algae are multi cellular, यानी कि most of the red algae जो है उसका जो थैलस होगा वो मल्टी सेलुलर होगा, ठीक है। Some of them have complex body organisation, उनमें से कुछ की जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगी वो थोड़ी कॉम्प्लेक्स होगी, ठीक है। एक्सेप्शनल केसेस भी हैं, जैसे कि हम पढ़ रहे हैं मल्टी सेलुलर ही होती है बहुत सारी एल्गी के अंदर, लेकिन कुछ जो है वो माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर भी होती है, उसमें हमारे पास एग्जाम्पल है पोरीफाइडियम का, ठीक है। उसके बाद आपके पास पाल्मिलॉइड टाइप का जो हमारे पास थैलस है एस्ट्रोसिस्टिक जीनस के अंदर होता है, ठीक है। और uni axial filamentous branched form जो है वो ग्रेमिलिया के अंदर जो है वो देखी जा सकती है। Multi axial filamentous branch thallus जो है वो इसका एग्जाम्पल है हमारे पास पॉलीसिफोनिया, ठीक है। Multi cellular pseudo parenchymatous thallus जो है ये जेलिडियम के अंदर, यानी एग्जाम्पल है जेलिडियम जिसके अंदर की multi cellular pseudo parenchymatous thallus जो है पाया जाता है, ठीक है। और लार्ज एल्गी जो है वो मोस्टली हाफ मीटर तक जो है वो लंबी हो सकती है, ठीक है, यानी कि इसका थैलस यूनिसेलुलर भी हो सकता है, मल्टी सेलुलर भी हो सकता है, ठीक है। ये यूनि, सॉरी, मल्टी एक्सिलरी भी हो सकता है, यूनी एक्सिलरी भी है और मल्टी सेलुलर सूडो पैरेन्काइमेटस थैलस भी जो है एल्गी के अंदर, रेड एल्गी के अंदर प्रेजेंट है। RHODOPHYCEAE यानी सेल एल्गी के अंदर सेल वॉल की बात करते हैं, ठीक है। तो सेल वॉल से पहले देखते हैं कि सेल कैसा है। तो एल्गी के अंदर सेल कैसा है, यूकैरियोटिक सेल है, ठीक है। ट्रू न्यूक्लियस इसके अंदर प्रेजेंट होगा। सेल वॉल जो है रेड एल्गी की वो मोस्टली किससे बनी हुई है, सेलुलोज भी है उसके अंदर प्रेजेंट, पेक्टिक कंपाउंड्स भी हैं और कुछ म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स भी हैं जिनको हम फाइलाकॉइड्स कहते हैं, ठीक है। फाइलाकॉइड्स के बारे में जो है हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। पिछली वीडियोस में जाके आप उसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। इसके ऊपर हमने जो था अच्छे से इसको जो था वो डिस्कस किया था, ठीक है। और जिसमें कि हमारे पास इंपॉर्टेंट फाइलोकॉइड्स हैं वो है अगार, ठीक है, कार्जीनियन एंड फिनोरी, ठीक है। Now red algae जो है वो रेड क्यों है, ठीक है, तो जो आपकी एनसीईआरटी है फर्स्ट लाइन उसके अंदर क्या लिखी है, the member of the Rhodophyceae are commonly called red algae. Rhodophyceae के मेंबर्स को हम रेड एल्गी कहते हैं because of the predominance of the red pigment. इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, रेड पिगमेंट जो कि है आर फाइकोएरिथ्रिन, ठीक है, ये इनकी बॉडी में प्रेजेंट होता है, that's why जो है इसका कलर जो है वो रेड होता है, ठीक है। तो चलिए PHOTOSYNTHETIC PIGMENT को डिस्कस करते हैं। Members of the red algae are commonly known as red algae because of the predominance of the red pigment R phycoerythrin, ठीक है। PHOTOSYNTHETIC PIGMENT जो है क्रोमेटोफोर्स के अंदर इसमें और कौन-कौन से प्रेजेंट हैं, chlorophyll A and D. Green algae के अंदर कौन से थे, ए और बी, ठीक है। और जो ब्राउन एल्गी थी फियोफाइसी उसके अंदर ए एंड सी था। यहाँ पे आपके पास ए एंड डी प्रेजेंट होगा। साथ ही इसके साथ जो है कैरोटिनॉइड्स भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, जेंथोफिल है। मेनली इसके अंदर बिली प्रोटीन, बिली प्रोटीन में हमारे पास आते हैं R phycoerythrin and R phycocyanin. इसमें जो हमारे पास फाइकोएरिथ्रिन है ये रेड कलर में होता है, फाइकोसाइनिन जो है ये ब्लू कलर में होता है, ठीक है। फाइकोसाइनिन जो है वो ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर भी प्रेजेंट होता है, लेकिन इसमें उसकी जो प्रेजेंस रहती है वो ज़्यादा होती है as compare to red algae. Phycoerythrin observe करता है blue green part of the sunlight spectrum, यानी कि सनलाइट जो हमारे पास आती है स्पेक्ट्रम में जो हमारे पास कलर होते हैं उसमें से ब्लू और ग्रीन को ये क्या कर लेता है, ऑब्जर्व कर लेता है। अब फाइकोएरिथ्रिन ने क्या किया, उसने ब्लू और ग्रीन कलर को ऑब्जर्व कर लिया। तो ब्लू और ग्रीन लाइट जो है उसकी शॉर्टर वेवलेंथ होती है और वो पानी के अंदर जो है बहुत गहराई तक जो है वो पेनिट्रेट कर सकती है। Blue green light has a shorter wavelength and penetrates deep into the water, ठीक है। It is because of this reason, इसी वजह से the red algae reach the maximum depth in sea where no other photosynthetic form grow. Red algae जो है उस मैक्सिमम डेप्थ तक पहुंच जाती है सी के, यानी समंदर में इतनी गहराई में चला, चली जाती है जहाँ पे कोई दूसरी फोटोसिंथेटिक फॉर्म जो है वो ग्रो करने का सोचती भी नहीं है, लेकिन रेड एल्गी वहाँ पे क्या कर जाती है, ग्रो कर जाती है। और कैसी है, फोटोसिंथेटिक है।
Next is reserve food material in the Rhodophyceae, ठीक है। रेड एल्गी के अंदर रिजर्व फूड मटेरियल क्या होता है, तो इस क्वेश्चन के ऊपर जो है यानी इस टॉपिक के ऊपर ध्यान दीजिएगा, पी वाई क्यू भी रह चुका है NEET में पहले ये, ठीक है, कि रिजर्व फूड मटेरियल जो है रेड एल्गी के अंदर क्या पाया जाता है, तो food stored as phalloidin starch, ठीक है, जिसकी की जो स्ट्रक्चर होती है that is similar to amylopectin and glycogen से मिलती जुलती स्ट्रक्चर जो है इसकी होती है, ठीक। एल्गी के अंदर अगर हम REPRODUCTION की बात करें तो REPRODUCTION जो इसके अंदर है, इसमें हमारे पास वेजिटेटिव भी है, एसेक्सुअल भी है और सेक्सुअल REPRODUCTION भी है। उससे पहले एक बात जान लीजिए कि जो रेड एल्गी है, ठीक है, ये एशियंस ग्रुप है विथ नो फ्लैजिलेटेड और motile cell. Red algae constitute and Asian group with no flagellated और motile cell formed at any stage in their life. उनकी लाइफ साइकिल के अंदर कभी भी फ्लैजिलेटेड या मोटाइल सेल नहीं बने हैं। और नेक्स्ट अगर देखें कि वेजिटेटिव REPRODUCTION जो होती है एल्गी के अंदर वो मोस्टली होती है बाय फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन के थ्रू जो है इसके अंदर वेजिटेटिव REPRODUCTION होगी। एसेक्सुअल REPRODUCTION की अगर हम बात करें तो ये different types of non motile spores जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। They may be monospores, neutral spore, carpospores और टेट्रास्पोर्स। इनमें से कोई भी स्पोर्स जो है वो हो सकते हैं जिसके थ्रू इसके अंदर जो है वो एसेक्सुअल REPRODUCTION होगी। सेक्सुअल REPRODUCTION अगर देखें हम RHODOPHYCEAE के अंदर रेड एल्गी में, तो ये oogamous type of sexual REPRODUCTION इसके अंदर होती है, जिसमें कि मेल सेक्स ऑर्गन जो नॉन मोटाइल होगा वो रहेगा एंथ्रीडिया, ठीक है, इसे जो है स्पर्मेटेंजिया भी कहा जाता है। फीमेल सेक्स ऑर्गन जो है कार्पोंजिया रहेगा। स्पर्मेटाई जो है carried out by the water current, ठीक है, वाटर करंट की सहायता से वो मूव करेगा to elongated tip. Elongated tip होती है फीमेल सेक्स ऑर्गन की, दैट इज ट्राइकोगाइनी, ठीक है, trichogyny of female sex organ से ये कहाँ पहुंचेगा, कार्पोगोनियम तक पहुंचेगा। तो इस तरह से इसके अंदर जो है वो सेक्सुअल REPRODUCTION होगी। अब जानते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स के बारे में। फर्टिलाइजेशन हो गई, उसके बाद पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस में इसमें क्या होता है, फॉर्मेशन होती है न्यू स्ट्रक्चर की, that is known as carposporophyte. Sporophyte जब बनेगा इसके अंदर, देन आफ्टर दैट जाइगोट की जो प्रोडक्शन होगी, दे मे प्रोड्यूस कार्पोस्पोर, ठीक है, पोर, पोरफायरा के अंदर जो है ये कार्पोस्पोर्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। कॉमन मेंबर्स जो है RHODOPHYCEAE के, they are Porifera, Polysiphonia, Gelidium और ग्रासिलेरिया। अब हम जो है क्योंकि हमने रेड एल्गी के बारे में जो था, इसके जनरल करैक्टरिस्टिक्स, इसके अंदर REPRODUCTION कैसे होती है, STORED FOOD MATERIAL कैसा है, अब हम इसके हमने पहले भी ALTERNATION OF GENERATION जो है वो डिस्कस कर लिया है, जिसमें हमारे पास हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, ठीक है। तो रेड एल्गी के अंदर भी जो है ALTERNATION OF GENERATION जो है होती है। लाइफ साइकिल जो है बहुत सी रेड एल्गी की, उसमें ALTERNATION OF GENERATION होती है। गैमेटोफिटिक यानी कि हैप्लोइड फेस आएगा, उसके बाद स्पोरोफिटिक यानी डिप्लॉइड जनरेशन जो है वो भी इसके अंदर आती है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक जो है इस तरह की लाइफ साइकिल जो है इस रेड एल्गी के अंदर देखने को मिल जाती है। अभी तक हमने देखा था कि जो रेड एल्गी है वो फोटोसिंथेटिक है, अपना खाना खुद बनाती है, लेकिन हर एक इसके अंदर जो है कुछ ना कुछ एक्सेप्शनल केसेस तो प्रेजेंट रहते ही हैं। वैसे ही रेड एल्गी के अंदर भी है, इसमें कुछ पैरासिटिक फॉर्म्स भी हैं जो कि दूसरी फोटोसिंथेटिक जो हमारे पास एल्गी है उसके ऊपर सर्वाइव करती हैं। तो ऐसी ही एक algae like Harveyella is found heterotrophically as a parasite on the other autotrophic photosynthetic algae, यानी कि दूसरी जो ऑटोट्रॉपिक फोटोसिंथेटिक एल्गी है हार्वेली जो है उसके ऊपर एज ए पैरासाइट जो है वो रहती है। अब हमने इसके जनरल करैक्टरिस्टिक्स भी डिस्कस कर लिए, इसके अंदर कैसे REPRODUCTION होती है, STORED FOOD MATERIAL क्या है, PHOTOSYNTHETIC PIGMENT क्या है, सब हमने डिस्कस कर लिया। अब आते हैं इसकी ECONOMIC IMPORTANCE के ऊपर कि एल्गी जो है हमारे लिए किस तरह से बेनिफिशियल है, ठीक है। Many red algae are edibles, बहुत सी रेड एल्गी ऐसी है जिसे हम खा सकते हैं। इसमें हमारे पास रोडिमीनिया ड्यूल्स बोला जाता है, पोरीफेरा लेवर और कॉन्ड्रस जिसको कि एरिश मॉस भी बोला जाता है। उसमें रोडमेनिया जो है इसको यूज़ किया जाता है एटी कैटल फोडर, यानी कि जानवरों को भोजन देने के लिए जो पशु होते हैं, कैटल्स होते हैं, ठीक है, उनको एज ए फोडर जो है फ्रांस के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। पोरीफेरा टेंटेरा जो है उसको जापान के अंदर जो सी एरियाज होते हैं ना, सी कोस्टल एरियाज, वहाँ पे इसको कल्टीवेट किया जाता है और चावलों के साथ जो है इसको खाया जाता है, ठीक है। अगार जो है वो ऑब्टेन किया जाता है जेलिडियम से, ग्रासिलेरिया से और माइक्रोबायोलॉजिकल बर्ड्स के लिए, ठीक है, माइक्रोब्स की ग्रोथ के लिए एज ए अगार मीडियम वहाँ पे ग्रो किया जाता है, ठीक है, जिसमें जो न्यूट्रिटिव मटेरियल जो है उन माइक्रोब्स को मिलता है, ठीक है। तो अगार का वहाँ पे यूज़ होता है, अगार को और जो है इसके अलावा भी अगार को हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, जेली बनाने में, पुडिंग बनाने में और क्रीम्स के अंदर जो है इसको यूज़ किया जाता है। बहुत सारी मेडिसिनल जेल्स जो होती हैं उसके अंदर भी जो है अगार को यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट कार्जिनिन जो है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है कॉन्ड्रस नामक एल्गी से, जिसे यूज़ किया जाता है as a emulsifier in chocolates. ठीक है, किस किस के मुंह में पानी आया? ठीक है, तो चॉकलेट्स के अंदर इसको एज ए एमल्सीफायर यूज़ किया जाता है, आइसक्रीम्स के अंदर भी इसको यूज़ किया जाता है, टूथपेस्ट के अंदर भी इसको यूज़ किया जाता है। ठीक है, इसको और जो है एज ए क्लियरिंग एजेंट जो है लिक्वर लिक्योर्स के अंदर और जो हमारे पास लेदर है उसकी फिनिशिंग देने के लिए भी जो है कार्जनिन को यूज़ किया जाता है। फिनोरी जो है इसको यूज़ किया जाता है टू ऑब्टेन, सॉरी इसको ऑब्टेन किया जाता है ग्लोइप्लेटिस नामक एल्गी से, और इसको एज ए एडहेसिव यानी चिपकाने के लिए जो है चीज़ों को यूज़ किया जाता है। सीजिंग टेक्सटाइल और पेपर्स के अंदर भी इसको यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ब्रोमीन है जो कि हमें मिलती है रोडोमीला और पोलीसिफोनिया एल्गी से। अगर हम ECONOMIC IMPORTANCE देखें एल्गी की मेडिसिन्स के अंदर, तो कोरोलिना जो है इसको यूज़ किया जाता है किडनी, ब्लैडर और लंग्स से रिलेटेड डिजीजेज़ के अंदर, और अगर वर्म्स से इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें भी इसके यूज़ किया जाता है। Corallina that will use for curing the worm infection. Polysiphonia जो है उसके अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कार्जनिन जो है, ठीक है, इसको एक्ट, ये एक्ट करता है एज ए ब्लड कोगुलेंट, ठीक है, ब्लड का थक्का जमाने में जो है इसका यूज़ होता है। सो गाइज ये थी हमारी रेड एल्गी। रेड एल्गी का टॉपिक, एल्गी का ही टॉपिक जो है आज फिनिश होता है। इसकी थ्री मेन क्लासेस को हमने अपने में वीडियोस में डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट जो टॉपिक है दैट जो कि PLANT KINGDOM में आता है, दैट इज ब्रायोफाइट। हम ब्रायोफाइट्स में अपनी अगली वीडियो में जो है उसको डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। ठीक है, तो तब तक के लिए good bye and thank you.